और देखिए, इस विशेष अनुष्ठान में प्रधानमंत्री मोदी भी पहुंचने वाले हैं। सुबह 10:25 पर वो अयोध्या एयरपोर्ट पहुंचेंगे और 10:55 पर श्री राम जन्मभूमि मंदिर पहुंचेंगे। दोपहर 12:05 पर श्री राम जन्मभूमि मंदिर अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा और पूजा करेंगे और इसके बाद दोपहर 1 बजे अयोध्या में सार्वजनिक कार्यक्रम में वो हिस्सा लेंगे। दोपहर 2:15 बजे कुबेर टीला पर शिव मंदिर में दर्शन और पूजा करेंगे। प्राण प्रतिष्ठा समारोह में 8,000 से ज्यादा मेहमान शामिल होंगे, जिसमें देश के प्रधानमंत्री से लेकर बड़े बड़े संत, राजनेता, अभिनेता। तो देखिए, रामलला की प्राण प्रतिष्ठा है और इसे लेकर तैयारियां की जा रही हैं। हर तरफ उत्साह उमंग देखने को मिल रहा है और प्रधानमंत्री मोदी पहुंचने वाले हैं। और देखिए, प्रधानमंत्री का कार्यक्रम है, उसे लेकर सुरक्षा के दृष्टिकोण से आप देखिए कि 4 लेयर सुरक्षा के इंतजाम वहां पर नजर आ रहे हैं। है प्राण प्रतिष्ठा से पहले वहां पर पूजा अर्चना की जा रही है। वीआईपी वीवीआईपी जो है वो पहुंच रहे हैं। और देखिए, सहयोगी भावना हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, सीधे उनका रुख कर लेते हैं। भावना, अलग अलग जगह की तस्वीरें तो देखने को मिल रही हैं, लेकिन रौनक सभी जगह एक जैसी, चाहे वो राम मंदिर की बात करें या हनुमान मंदिर की बात करें या शिव मंदिर की बात करें, हर मंदिरों की तस्वीर लगभग एक जैसी ही देखने को मिल रही है। और अब तो बहुत थोड़ा वक्त बचा जब रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होगी।
बिल्कुल, आपको मैं बताऊं, क्योंकि आपने बात की है कि हर मंदिर में रौनक कैसी है।
जी।
मैं लगातार सुबह 7 बजे से news11 Bharat के माध्यम से दर्शकों को दिखा रही हूं कि राम जी के प्यारे हमारे हनुमान जी के मंदिर में भीड़ कितनी है। और ये तस्वीरें देखिए, फिलहाल जो है पंडित जी बुला रहे हैं टीका लगाने के लिए, लगवा लेते हैं और हनुमान जी का आशीर्वाद हमने भी ले लिया है। और फिलहाल ये तस्वीरें आप देख रहे हैं कनॉट प्लेस की, जहां पर ये हनुमान जी का मंदिर है। ये काफ़ी प्राचीन मंदिर है और ये देखिए पंडित जी ने हमें गदा भी दे दी है और साथ ही साथ जो है पुष्प भी दिए हैं जो कि प्रभु के चरणों में अर्पित थे। और ये प्रसाद भी जो है मैं फिलहाल अभी इसलिए यहाँ रख रही हूँ क्योंकि लाइव है, इसके बाद मैं ज़रूर लेने वाली हूँ। और ये प्रसाद भी मिल गया है। और ये तस्वीरें अभी आप जो फिलहाल देख रहे हैं सबसे सुंदर तस्वीरें हैं, क्योंकि ये आप जो हनुमान जी की मूर्ति देख रहे हैं, कहते हैं ये स्वयंभू है, ये पांडवकालीन मंदिर बताया जाता है, द्वापर युग का मंदिर बताया जाता है, यानी कि 5500 वर्ष पुराना इतना प्राचीन ये मंदिर बताया जाता है। कहते हैं इस मंदिर का जो किस्सा है वो पांडवों से जुड़ा है, इस मंदिर का किस्सा प्रभु श्री राम से भी जुड़ा है और इस मंदिर का किस्सा भगवान हनुमान से भी जुड़ा है। और कहते हैं कि राम के आराध्य शिव है और शिव के आराध्य राम है, क्योंकि भगवान विष्णु जो है वो शिव के भी आराध्य है। ऐसे में हर जगह ये जो है धूम देखने के लिए मिलेगी आपको, हर मंदिर में ये भीड़ देखने के लिए मिलेगी। दरअसल ये भीड़ नहीं है, ये भक्तों का प्यार है जो अपने प्रभु पे लिटा रहे हैं। इसलिए तो हम कहते हैं, बार बार सुबह से बोल रहे हैं, गंगा बड़ी न गोदावरी, तीर्थ बड़ा न प्रयाग, अयोध्या बड़ी नगरी जहाँ राम लिए अवतार। और सभी यहाँ पे जो भक्त खड़े हैं, मैं चाहूंगी एक बार बोल दीजिए जय सिया राम।
और लगातार हम एक बात और भी कहते हैं कि त्याग दी सब कामना निष्काम बनने के लिए, राम ने खुद को त्यागा श्री राम बनने के लिए। प्रभु की तो महिमा ही ऐसी है। ये देखिए यहाँ पे पुष्प लेके पहुंचे भक्त, मैं सीधा जोड़ूंगी आपके लिए राम कितने प्यारे।
जय श्री राम। सब कुछ है हमारे लिए राम, सब कुछ हमारा आधार है, हमारा सब कुछ है। हम पागल हुए जा रहे हैं, हमसे समा नहीं पा रहे हम अपने आप में, इतनी खुशी है आज।
मैं देख रही हूँ आप जो है पुष्प लेकर भी पहुंचे, हनुमान जी को खुश करने आए, कहते हैं हनुमान जी को खुश कर लीजिए, राम जी तो खुद ब खुद चले आएंगे।
बिल्कुल सही बात है ये।
आज का दिन कितना बड़ा है,
बहुत बड़ा दिवाली जैसा बिल्कुल।
आज प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है प्रभु की। 500 वर्ष का इंतजार खत्म हो रहा है। बड़े से लेकर छोटा आपको मंदिर में नजर आएगा। प्रभु की मूर्ति तो मंदिर में पहुंच चुकी है। यहाँ तक कि आपको बताऊं कि प्रभु की मूर्ति की सबसे खासियत यही है कि 4.24 फीट जो है उसकी ऊंचाई है, 3 फीट चौड़ाई है। और वहीं अगर वजन की बात करें तो 200 किलो से ज्यादा का वजन है मूर्ति का। और वहीं अगर हम राम मंदिर की बात करें तो 1000 करोड़ रुपए से ज्यादा का खर्च हो चुका है अभी तक मंदिर निर्माण में। कई हजार करोड़ों का तो कहते हैं कि दान आया है राम मंदिर में। और ऐसे भी राम भक्त हैं जिन्होंने 101 किलो सोना भी दान किया है ताकि प्रभु के 14 दरवाजों पर जो है स्वर्ण कहते हैं यानी कि सोने की परत चढ़ जाए। प्रभु की जो है तमाम चीजें जो है आ रही है अलग अलग राज्यों से, यहाँ तक कि उनके मायके से लेकर ससुराल तक में सारी चीजें अयोध्या पहुंच चुकी है। मंदिर में घंटी से लेकर घंटा भी आपको नजर आएगा। यहाँ तक कि गर्भद्वार की अगर बात करें तो वहां पर 8000 भक्त आज जो है प्रभु के दर्शन करने वाले हैं। लगभग 8000 से ज्यादा लोगों को न्योता उसमें मिला है। और इसी के साथ जानकारी दे दूं, क्योंकि राम जी का दिन है, बहुत खास है। त्रेता युग में 14 वर्ष का वनवास प्रभु ने काटा था। अब जो है आम लोगों ने 500 साल का इंतजार जो है काटा ताकि प्रभु के दर्शन कर पाए। फाइनली रामलला टेंट से बाहर निकल कर आएंगे, अपने मंदिर में विराजित हो चुके हैं। प्राण प्रतिष्ठा उनकी होनी है।
और देखिए भावना ये जो इंतजार था, 500 550 सालों का इंतजार, 550 सालों का इंतजार जब खत्म हुआ है तो आप ये उत्साह आप इसी से समझिए कि अयोध्या में अभी तकरीबन 7 से 8 डिग्री टेम्परेचर है, सर्दियां बहुत ज्यादा है, इसके बावजूद भी वहां उत्साह चरम पर है।
84 सेकंड का वो समय है जब सबसे ज्यादा सूक्ष्म जो है शुभ मुहूर्त बताया जा रहा है। जी
सुबह से यानी कि जब पौ नहीं फटी अहले सुबह जब कहते हैं तब से भक्तों का तांता लगना शुरू हो गया है। और ये उत्साह इसी से समझा जा सकता है कि सर्दी जो है वो थोड़ी सी लोगों ने उसे दरकिनार किया, रामलला के दर्शन के लिए लोग पहुंचने लगे हैं और ये वहां की तस्वीरें बता रही हैं।
देखिए, आप अयोध्या की तस्वीरें तो दिखा ही रहे हैं, मैं तो देश की राजधानी दिल्ली की तस्वीर चाहूंगी। मेरे कैमरामैन से एक बार कैमरा पीछे की तरफ घुमा के दिखा दीजिए। सर्दी बेशक अपने चरम पर है, लेकिन भक्ति भी अपने चरम पर है, इस पर कोई दो राय नहीं है। ये जितने भी आपको लोग नजर आ रहे हैं, सर्दी में भी प्रभु के दर्शन करने इसलिए आए हैं क्योंकि हर कोई इतिहास का साक्षी बनना चाहता है। हर कोई चाहता है कि आज के दिन में जो है वो इतिहास का साक्षी बन जाए। कोई अयोध्या पहुंच रहा है तो कोई राम मंदिर पहुंच रहा है, कोई हनुमान मंदिर पहुंच रहा है, क्योंकि कहते हैं राम जी हनुमान जी के बिना नहीं चलते, हनुमान जी श्री राम जी के बिना नहीं चलते। और इसीलिए कहते हैं कि रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए। प्रभु ने तो वचन निभाया 14 वर्ष का वनवास काट कर, उनके जो भक्त है वो भी ये वचन निभा रहे हैं पिछले 500 सालों से। और अब वो पल आ रहा है जो कई पीढ़ियों ने इंतजार किया कि प्रभु टेंट से बाहर निकलेंगे और हम उनके दर्शन कर पाएंगे। राम जी तो प्रतिष्ठित होने वाले हैं, मंदिर के अंदर मूर्ति आ चुकी है, कई स्वरूप उसमें दिखाए गए हैं। आप हनुमान मंदिर पहुंचे, कितने ज्यादा खुश है आज, क्या कहेंगे?
इससे बड़ा मेरे लिए कोई पल नहीं है कि मेरे आराध्य अपने घर में आ रहे हैं। इससे बड़ा मेरे लिए कोई पल नहीं है, इससे बड़ी मेरे जीवन में कोई खुशी नहीं है। मैं आज उनके लिए ही तैयार होकर आया हूँ मंदिर। इस मंदिर में मैं पिछले 2001 से आ रहा हूँ और ये बहुत खुशी का पल है, हर किसी के लिए, हर किसी के लिए बहुत खुशी का पल है।
अच्छा, अभी मैं देख रही थी आप मंत्र जापित कर रहे थे, कह रहे थे प्रभु से, क्या कहा आपने प्रभु से?
देखिए, मैं बजरंग बली का भक्त हूँ, बजरंग बली राम जी के भक्त हैं। बजरंग बली जी ने अपने लिए राम जी की लंबी आयु के लिए अपने शरीर पर सिंदूर लगाया था। मैं सिंदूर तो नहीं लगा सका, बट हाँ, भगवा केसरी रंग मैंने पहना इसीलिए अपने प्रभु राम की लंबी आयु के लिए।
तो देखिए, मैं चाहूंगी कैमरामैन से दिखाए, वाकई में इन्होंने पूरा भगवा रंग पहना है और ये आप हमेशा पहनते हैं,
नहीं, मैंने सिर्फ आज ही पहना है।
चलिए भावना,
खास दिन है क्योंकि।
हाँ जी, आज मैं अपने भगवान प्रभु राम की लंबी आयु की बहुत बहुत कामना करता हूँ।
बिल्कुल भावना, देखिए ये भक्ति है और कहते हैं भक्ति में इतनी शक्ति है कि आपकी तकदीर, आपकी किस्मत बदल जाती है।
जी।
हम लौटेंगे और भी तस्वीरें हम दिल्ली की दिखाएंगे। फिलहाल एक बार हम Ranchi का रुख कर लेते हैं। कहते हैं सहयोगी हमारे दीपक जुड़े हुए हैं संकट मोचन मंदिर से, वहां की तस्वीर दिखाएंगे। दीपक, कहते हैं राम को अगर पाना है तो पहले हनुमान को साधना होगा, यानी राम ना मिलेंगे हनुमान के बिना, हनुमान ना मिलेंगे श्री राम के बिना। अगर आप हनुमान जी की पूजा कर ले तो प्रभु राम खुद ब खुद आपके पास चलकर आ जाएंगे और इसलिए हनुमान मंदिर में भी भीड़ नजर आ रही है। दीपक।
भर में जो उत्साह का माहौल है ये कहीं ना कहीं रामनवमी के तौर पे जो है वो देखने को मिल रहा है। Ranchi का ऐतिहासिक पुराना प्राचीन मंदिर है संकट मोचन मंदिर, जो हर मेन रोड में स्थित है और यहाँ अहले सुबह से ही जो है श्रद्धालुओं की भीड़ जो है वो देखी जा रही है। बड़ी संख्या में लोग आ रहे हैं यहाँ पे और धार्मिक अनुष्ठान कर रहे हैं। साथ ही साथ अगल बगल में जो मिठाई के दुकान है या पूजन सामग्री का दुकान है वो भी अमूमन जो सस्ता है वो खास तौर पे रामनवमी के समय इस तरह का जो माहौल है वो बनता है और जो दुकानें हैं वो सजती है, जो आज के दिन में यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं लोगों में उत्साह है, जिस तरीका से अयोध्या में बन रहे मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा है और इसको लेकर के पूरे देश भर में जो उत्साह का माहौल है वो देखने को मिल रहा है। राजधानी Ranchi पूरी तरीका से कह सकते हैं कि राममय हो गई है। हर एक इलाकों में आप जहाँ भी अगर जाएंगे तो वहाँ पे कहीं ना कहीं जो राममय का जो तस्वीर है वो कहीं ना कहीं देखने को मिल रही है। तो लोगों में उत्साह है और वही उत्साह जो है वो दिखाने का कोशिश जो है हम कर रहे हैं। तस्वीरों में आप साफ तौर पे देख सकते हैं कि ये जो प्राचीन ऐतिहासिक पुराना प्राचीन मंदिर है, यहाँ पे जो भीड़ है ये इस बात का गवाह दे रहे हैं कि किस तरीका से आज के दिन में जो राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा हो रहा है उसमें जो उत्साह मिल रहा है, तो लोगों में काफी उत्साह है। लोग बढ़ चढ़कर इस पावन दिन में लोग शरीक हो रहे हैं और सभी के मन में यही आस्था और उम्मीद है और भगवान राम पे लोगों पे आस्था जिस तरीका से वही चीजें देखने को मिल रही है। खास तौर पे जो ये चीजें जो है खास तौर पे उस समय दिखाई पड़ता है जब जो है और भगवान राम के प्रति आज के दिन खास तौर पे वो विशेष तौर पे है। हम कुछ लोगों से भी बात जानने का प्रयास करेंगे कि कितना मन में आज जो है वो खुशी है, आस्था है, उम्मीद है, क्योंकि यहाँ पे बड़ी संख्या में जब लोग पहुंचे हैं तो हर एक के मन में कुछ ना कुछ तो रहा ही होगा। आज का दिन कितना विशेष है? आप
आज का दिन हमारी जिंदगी के लिए, सभी की जिंदगी के लिए बहुत विशेष है। आज भगवान के सबसे प्यारे न्यारे राजा महाराजा राम का आगमन हो रहा है।
500 सालों का हम लोग एक लंबी तपस्या चली है। आप
हम लोग का 500 साल का इंतजार पूरा हुआ है और इससे हम लोग बहुत हृदय से सुखी हैं और नरेंद्र मोदी जी को धन्यवाद देते हैं और उनसे विनती करते हैं कि ज्ञानवापी और मथुरा का भी जल्दी से हल करें।
देखिए लोगों में आस्था जिस तरीका से है और जो आज उमंग जो देखने को मिल रहा है राम भक्तों में, वो खास तौर पे देखने को इसलिए भी मिल रहा है कि आज के दिन जो है राम जी जो है आज पधारेंगे, विराजमान होंगे। रामलला जहाँ पे अयोध्या में जो मंदिर बन रही है वो मंदिर में आज भगवान राम पधारेंगे, विराजमान होंगे। और यही वजह है कि इसी को लेकर के जो है बड़ी संख्या में जो लोग हैं वो तमाम मंदिर में, आप जहाँ कहीं भी आप भ्रमण करेंगे तो हर एक मंदिर के आसपास जो है पूरा भगवा रंग से जो पताका है उससे पूरा पट गया है। मतलब ऐसा लग रहा है जैसे कि आज के दिन जो है कहीं ना कहीं रामनवमी है। तो कहीं ना कहीं ये जो तस्वीर जो देखने को मिल रहा है, बड़ी संख्या में जो लोग मंदिर में आ रहे हैं, लोगों में उत्साह जो देखने को मिल रहा है, ये काफी आकर्षक और भव्य तरीका से वो जो है लोग इसको देख रहे हैं और लोगों में आस्था है। और आज के दिन काफी खास और विशेष तौर पे इसका विशेष महत्व भी है। यही वजह है कि पूरे देश भर में ये तस्वीर देखने को मिल रही है। तमाम मंदिर में जो है बड़ी संख्या में श्रद्धालु पहुंच रहे हैं, सुबह से ही पहुंच रहे हैं।
जी
और हमने जिस तरीके से संकट मोचन मंदिर का जो तस्वीर हमने दिखाया कि यहाँ पे किस तरीके से लोगों में जो उत्साह है वो है, और पूरा इलाका जो है पूरी तरीका से यहाँ पे आप देखेंगे तो पूरा पताका से जो है वो पटा हुआ है। तो लोगों में आस्था है भी और रहता ही है कि इस तरीका के जो जब इतनी बड़ी भव्य आज कार्यक्रम जब मथुरा में हो रहा है तो वो तस्वीर जो है वो कहीं ना कहीं अपने इलाकों में, अपने गाँव घर में, अपने शहर में जो है वो लोग देख पा रहे हैं। आरती
बिल्कुल दीपक, अगर संभव हो तो देखिए ये तैयारियां, ये पूजा पाठ, ये अनुष्ठान तो मंदिरों में चल ही रहे हैं दीपक, लेकिन जरा अगर अपने कैमरामैन से कहें, चूंकि ये संकट मोचक मंदिर जहां पर है वो पूरा मेन रोड का इलाका है, इस विशेष समारोह को लेकर सुरक्षा के भी कड़े इंतजाम किए गए हैं। कल फ्लैग मार्च भी किया गया है और बड़ी संख्या में जवानों की तैनाती भी हुई है ताकि ये अनुष्ठान पूरे देश भर में सुचारू ढंग से संपन्न हो सके। कैसी व्यवस्था वो देखने को मिल रही है, अगर जरा कैमरा पैन कर आप दिखा सकें।
जी बिल्कुल, हमने वो तस्वीर दिखाने की जरूर कोशिश करेंगे। देखिए यहाँ पे आप जब पूरा इलाका को अगर आप देखेंगे, जो Ranchi के मेन रोड का जो इलाका है तो यही पूरा भगवा रंग से पूरा पटा हुआ है और लोगों में आस्था इस तरीका से है कि लोग बढ़ चढ़ करके जो इसमें है वो शामिल हो रहे हैं, मंदिर में पहुंच रहे हैं।
जी,
और ये ऐतिहासिक प्राचीन पुराना मंदिर है और यहाँ पे कई तरह का रंगारंग कार्यक्रम का भी जो आयोजन होना है उसको लेकर के जो तैयारी है वो की गई है।
जी जी
पुलिस फोर्सेस भी डिप्यूट किए गए हैं अलग अलग जगहों पे, खासतौर पे वैसे जगह पे जहाँ पर मंदिर है, जहाँ पे बड़ी संख्या में लोगों का जुटान हो सकता है। तो विधि व्यवस्था को लेकर भी तमाम तरह की जो तैयारी है वह जिला प्रशासन के द्वारा की गई है। और मंदिर में बड़ी संख्या में लोग पहुंच रहे हैं, लोगों में आस्था जिस तरीका से है, कई तरह का जो है भव्य तरीका से कार्यक्रम भी हो रहा है और विधि व्यवस्था से लेकर के तमाम चीजों को लेकर के जिला प्रशासन के द्वारा व्यवस्था भी की गई है। और ये हनुमान मंदिर जो संकट मोचन मंदिर है, Ranchi के ऐतिहासिक पुराना प्राचीन मंदिर में एक माना जाता है। और यहाँ पे इस तरीका से जो अहले सुबह से जो भीड़ देखी जा रही है, लोगों का आने का जो सिलसिला है वो लगातार जारी है। और बगल में ही मंदिर के प्रांगण में कह सकते हैं कि बड़ी दुकानें भी कई तरह की जो सजी हुई है, जो धार्मिक अनुष्ठान से सामान संबंधित जो सामान है वो मिल रही है, मिठाई मिल रही है। तो लोगों में आस्था और जो उमंग आज के दिन में जो देखने को मिल रहा है, अमूमन ये उमंग जो है खासतौर पर रामनवमी के वक्त ही देखने को मिलता है, जब इस मंदिर में लोगों की भीड़ जो होती है वो खासतौर पर होती है।
जी
लेकिन आज काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है, रामलला जो है आज वो विराजमान होंगे गर्भगृह में, उनका प्राण प्रतिष्ठा जो है वो किया जा रहा है। तो पूरा इलाका जो है पूरी तरह से राममय हो गया है। पूरा राजधानी Ranchi से लेकर के पूरा देश भर में जो उत्साह का माहौल है वो खास तौर पे देखने को मिल रहा है। आप तस्वीरों के माध्यम से भी देख सकते हैं कि जिस तरीके से भगवा रंग का जो पताका है वो पताका से पूरा राजधानी Ranchi सज गया है। तो लोगों में ये उमंग है और वही उमंग जो है वो दिखाने की हम कोशिश भी कर रहे हैं, लोगों से भी बातचीत कर रहे हैं।
चलिए दीपक, ये तस्वीरें हम तक पहुंचाने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और भी अब तस्वीरें हम पहुंचाएंगे अपने दर्शकों तक। News11 Bharat की कोशिश है कि रामोत्सव की हर तस्वीर, हर रंग आप तक हम पहुंचाएं। राजधानी Ranchi के संकट मोचन मंदिर से ये तस्वीर हम तक पहुंचा रहे थे सहयोगी दीपक।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।